हे गाइज, कैसे हो आप लोग। मैं आपका नीलेश भी अब बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सॉल्व कर कर बताऊंगा, जी हमें दोस्तों जो UP Board का क्लास टेन का 2022 का हिंदी का पेपर है जिसका कोड है आठ सौ एक डबल है उससे। देखो इस साल के board exam में आप लोग जानते हो सब लोग कि 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा और पेपर का पैटर्न भी चेंज हो गया है। कोई दिक्कत नहीं, मैं इस मतलब नए पैटर्न से रिलेटेड पूरा का पूरा जो मॉडल पेपर है बोर्ड के द्वारा जारी उसको बता रखा है, उसका solution भी करा रखा है, तो उसको देखना चाहते हो तो इस वीडियो के मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। इस पेपर को सॉल्व करना इसलिए जरूरी है क्योंकि देखो आप लोग का पेपर का पैटर्न बदला है, ना कि बुक बदली है, तो पीछे के जितने भी पेपर है उन्हीं से इस साल के पेपर में क्वेश्चन उठाएगा, तो इसलिए इसको सॉल्व करना जरूरी है। चलो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। इसी तरह कर कर मैं आपके सारे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। चलो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है और मैं वही क्वेश्चन कराऊंगा जो रिलेवेंट है इस साल के लिए अभी आपके, ठीक है। ऐसा नहीं कि सब इस सब इस पेपर का solution कराऊंगा, नहीं, जो भी रिलेवेंट क्वेश्चन होंगे वही कराऊंगा। देखो यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है कि ऑब्जेक्टिव टाइप का हमें मतलब कथन दिया है, चार्ट है, और इसमें से पहचानना है कि कौन सा कथन सत्य है। देखो पहला क्या है कि मैला आंचल राहुल सांकृत्यायन की काव्य कृति है, तो ये गलत कथन है। मैला आंचल राहुल सांकृत्यायन की नहीं बल्कि फणीश्वरनाथ रेणु की कृति है, ठीक है, फणीश्वरनाथ रेणु की। और किस विधा की रचना है ये भी याद रखना, काफी आता है, तो उपन्यास, ठीक है, उपन्यास विधा की रचना है, सिंपल, ठीक है। चलो सेकंड इसमें हम लोग का इसमें कथन है कि मुंशी प्रेमचंद्र का गोदान प्रसिद्ध उपन्यास है, बिल्कुल सही। जो गोदान है मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित इनका एक प्रसिद्ध उपन्यास विधा की रचना है, तो ये ऑप्शन हम लोग का सही हो जाएगा। बाकी चलो ये थर्ड और फोर्थ भी देख लेते हैं कि क्यों गलत है। थर्ड वाला कि गुनाहों का देवता बाबू गुलाब राय की रचना है, गलत है, इसलिए गलत है क्योंकि ये जो गुनाहों का देवता है बाबू गुलाब राय नहीं बल्कि धर्मवीर भारती जी है मेरे दोस्तों, धर्मवीर भारती की रचना है। क्लियर। चलो यहाँ थोड़ा एक मिनट रुकना, पेन को मैं थोड़ा थिकनेस कम कर देता हूँ, सॉरी नहीं हुआ क्या, एक मिनट माफ़ करना, सॉरी, ओके चलो काफ़ी ठीक हो गए यार, माफ़ करना, आ, एक मिनट, अब काफ़ी, चलो कोई दिक्कत नहीं, मोटा ही लिखने दो। चलो यहाँ पे इसमें चौथा कथन है, आप लोग देख सकते हो कि सुमित्रानंदन पंत प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं, तो गलत है भाई। सुमित्रानंदन पंत जो है उपन्यासकार नहीं बल्कि एक प्रसिद्ध कवि हैं, ठीक है। चलो तो ये क्यों तीनों कथन गलत है और ये सेकंड वाला सही है, आपको क्लियर हो गया। अब चलो अगला हम लोग प्रश्न कर लेते हैं। अगला हमें यहाँ पे देखो, यहाँ पे दिया है कई सारी रचनाएं दिया है, इनमें से हमें एक रचना का नाम लिखना होता था पहले, मतलब पुराने पैटर्न पे, लेकिन चलो हम इन चारों को देखते हैं क्योंकि ये चारे चारों के चारों इंपॉर्टेंट है। शुरू में आप लोग के बीस मार्क के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे तो उनमें हो सकता है कि इन्हीं में से कोई पूछ दे। तो देखो जैसे पहला प्रतिशोध है, प्रतिशोध है तो प्रतिशोध के लेखक कौन है, तो वो है मैथिली शरण गुप्त। जी है मेरे दोस्तों, आप लोग याद रखना, मैथिली शरण गुप्त।
ओके, सेकंड है हम लोग का आ, भूले बिसरे चित्र। भूले बिसरे चित्र के लेखक कौन है? तो देखो ये भगवती, आपने नाम सुना होगा शायद कि भगवती चरण उपाध्याय, ठीक है, भगवती चरण उपाध्याय, आप लोग याद रखना, भूले बिसरे चित्र के लेखक भगवती चरण उपाध्याय जी हैं, ठीक है। सॉरी उपाध्याय मैं बोला, वर्मा, भगवती चरण वर्मा है, उपाध्याय नहीं है। ओके चलो अगली इसमें देख सकते हो, अगली रचना आवारा मसीहा। भाई सिंपल आवारा मसीहा सब लोग जानते हो कि विष्णु प्रभाकर जी की रचना है, ठीक है, विष्णु प्रभाकर। ओके, और अंत में यहाँ पे नीचे आप लोग देख सकते हो फोर्थ नंबर ठूठा आम। भाई ठूठा आम के लेखक कौन है? तो भगवत शरण उपाध्याय हैं। कौन है? भगवत शरण उपाध्याय हैं। क्लियर? तो ये आपको चारों रचनाओं के बारे में भी मालूम चल गया। अब चलो हम लोग अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये सारे के सारे आप लोग के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला यहाँ पे ग नंबर इसमें प्रश्न क्या है कि लहरों का राजहंस किस विधा पे आधारित रचना है। देखो हमें पूछा पूछ रहा है कि लहरों का राजहंस किस विधा पे आधारित रचना है। तो देखो जो लहरों का राजहंस है ये मोहन राकेश जी द्वारा लिखित नाटक विधा की रचना है। किस विधा की रचना है? नाटक। और किसने लिखा है? तो मोहन राकेश ने, याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है यह, ठीक। चलो अब आगे देख लेते हैं। अगला देखो यहाँ पे नीचे कि जय पराजय रचना के लेखक का नाम बताइए। ओके, हमें जय पराजय रचना के लेखक का नाम बताना है। तो देखो जय पराजय रचना के लेखक का नाम जो है वो श्याम नारायण पांडे है। क्या? श्याम नारायण पांडे, आप लोग याद रखिएगा, मैं लिख देता हूँ श्याम नारायण पांडे। क्लियर? चलो यहाँ पे अगली आ, अगला क्वेश्चन है कि राजेंद्र यादव की प्रतीक्षा किस विधा पे आधारित रचना है। देखो जो ये राजेंद्र यादव की प्रतीक्षा है एक प्रसिद्ध काव्य विधा की रचना है। क्लियर? चलो यानी एक तरह से कविता है हम लोग कह सकते हैं। तो ये हम लोग रहे ये ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न। कुछ आगे भी प्रश्न है उनको देख लेते हैं, फिर संदर्भ व्याख्या वाले प्रश्न को हम लोग देखेंगे। यहाँ इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं बनता, यहाँ इसका भी कोई मतलब नहीं बनता। हाँ ये क्वेश्चन आ सकता है आप लोग के ऑब्जेक्टिव में कि खुशबू का शिलालेख किस युग की रचना है। देखो खुशबू का शिलालेख हमें बताना है कि किस युग की रचना है। सबसे पहले तो जान लेते हैं कि खुशबू के शिलालेख को लिखा किसने। आपने नाम सुना होगा भवानी प्रसाद मिश्र का, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र जी ने इसकी रचना की है। अब हमें क्या है कि किस युग की रचना है हमें ये पूछ रहा है। तो देखो जो खुशबू के शिलालेख है ये भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित एक काव्य है और यह नई युग की रचना है, नई युग की कविता, आपने नाम सुना होगा। क्लियर?
चलो आगे हम लोग चलते हैं। आगे हम लोग जो भी प्रश्न है यहाँ पे देखो, आ, मतलब पीछे भी संदर्भ व्याख्या से संबंधित प्रश्न प्रश्न पूछा करता था और इस साल भी प्रश्न पूछेगा, तो इसको कर लेते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर में आ चुका है। यहाँ पे देखो ये गद्यांश दिया है हमें, इससे रिलेटेड नीचे तीन ठे प्रश्न दिया है और इसका आंसर देना है। यहाँ पे देखो तीन ठे प्रश्न दिया है, इसका आंसर देना है, ठीक। और फिर यहाँ अथवा कर कर भी यहाँ पे होगा, इसमें ख दिया है लेकिन इस बार के पेपर में आप लोग जानते हो कि अथवा कर कर रहेगा। यहाँ भी देखो एक यहाँ पे दिया है, तो चलो हम लोग दोनों को देख लेते हैं। यहाँ पे मैं केवल आपको बता देता हूँ कि यह आपके किस चैप्टर से है, मैं व्याख्या नहीं कराऊंगा, नहीं तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, आप लोग करते रहना व्याख्या। देखो यहाँ पे पढ़ो कि उच्च और महान कार्यों में इस प्रकार सहायता देना, मन बढ़ाना और साहस दिलाना कि तुम अपने निज की सामर्थ्य से बाहर काम कर जाओ। यहीं पे सीधे सीधे पता चल जा रहा है कि ये मित्रता वाला जो चैप्टर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, उसी का है। तो आप लोग इसका संदर्भ लिख ले, लिखते रहना कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। और इसकी व्याख्या आप देखो, रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है तो आप आसानी से कर लोगे, इतनी ही की व्याख्या करनी है तो आप लोग करते रहना। और उसके अलावा देखो यही दो ठे यहाँ पर प्रश्न पूछा है नीचे, ये फर्स्ट और ये सेकेंड रेखांकित अंश की व्याख्या और हमें किस प्रकार के मित्र को महत्व देना चाहिए, तो आप पूरा गद्यांश पढ़ोगे तो इसका आंसर आपको मिल जाएगा, तो लिख देना। यहाँ से आपको दो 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 छः मार्क मिल जाएगा। अब देखो यहाँ एक और गद्यांश है, मतलब अथवा में जो रहता है, मतलब ऊपर वाला करिए या नीचे वाला कीजिए, यहाँ पे एक गद्यांश है और इससे रिलेटेड नीचे तीन थे प्रश्न पूछा है, ठीक है। यहाँ पे देखो, तो चलो इस गद्यांश को भी हम लोग देख लेते हैं। देखो यहाँ पे हम लोग इस गद्यांश को पढ़ते हैं कि यह गद्यांश आप लोग के किस चैप्टर से है। देखो आज विज्ञान, आप लोग यहाँ देख सकते हो, एक मिनट, आज विज्ञान मनुष्यों के हाथों अद्भुत और अतुल शक्ति दे रहा है। इसका उपयोग एक व्यक्ति और समूह के उत्कर्ष और दूसरे व्यक्ति और समूह के आ, समूह के गिराने में होता रहेगा। ओके, शायद आप लोग पकड़ लिए होंगे यह कि आ, किस चैप्टर से है आपका, अगर नहीं पकड़े होंगे तो चलो मैं बता देता हूँ। यह जो आप लोग का डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा लिखित चैप्टर है भारतीय संस्कृति, क्या भारतीय संस्कृति, उसी का ये गद्यांश है, ठीक है। तो इसका आप लोग संदर्भ आप सिंपल आसानी से लिख दोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के भारतीय संस्कृति से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। क्योंकि आपको ऊपर वाला करना है या नीचे वाला करना है, दोनों में से कोई एक करना है, लेकिन आपको एग्जाम में कौन आए हमें तो पता नहीं है, तो इसलिए हमको सबको सॉल्व करना है। तो ये आप लोग का गद्यांश किस चैप्टर से आपको मालूम चल गया। अब इसमें हमें रेखांकित अंश ये थोड़ा सा था, ठीक है, तो इसकी व्याख्या करनी है तो आप व्याख्या करते रहिएगा इसकी, ठीक है। इस रेखांकित अंश की आप सिंपल ये गद्यांश आप देख लीजिए, ये गद्यांश काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है, तो आप अपनी कहीं भी क्वेश्चन बैंक या कहीं भी इसको खोज लीजिएगा और इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, ठीक। चलो मैं आगे चलता हूँ। बाकी यहाँ एक नॉर्मल प्रश्न पूछा है कि विज्ञान का उपयोग किस प्रकार किया जा रहा है, ठीक है।
तो आ, ये गद्यांश आप पढ़ोगे तो इसका भी आंसर मिल जाएगा। बाकी इसका पीडीएफ आपको चाहिए ना, चूँकि पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए मैं बता दूं कि आप super fast S U P E R super F A S T fast C L A double S E S classes, इस नाम से आप टेलीग्राम पे सर्च करना, टेलीग्राम पे आपको एक ग्रुप मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप, इसको ज्वाइन कर लेना, उसी में ये पीडीएफ मैं डाल दूंगा। क्लियर है? चलो आगे हम लोग चलते हैं, अगला प्रश्न कर लेते हैं। अब देखो आप लोग का जैसे ये गद्यांश था उसी तरह पद्यांश से भी रिलेटेड प्रश्न आता है, दो थे संदर्भ व्याख्या से संबंधित, लेकिन एक ही आपको करना होता है। तो जैसे यहाँ पे देखो ये फर्स्ट है इसमें कि मानुष हो तो वही रसखान, बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, चरो नीत नंद की धेनु मझारन। इतने ही पढ़ने से आपको पता चल जाएगा कि यह आप लोग के किस चैप्टर से है। यहीं तक आप लोग पढ़ोगे तो आप लोग को मालूम चल जाएगा कि यह किस चैप्टर से है। तो देखो यहाँ एक दिया है ये आप लोग का पद्यांश, और एक ये नीचे दिया है, एक ये नीचे दिया है। अभी इस साल आप लोग के इसमें थोड़ा सा चेंज ये किया है कि यहाँ मतलब ये पद्यांश दिया रहेगा और नीचे इससे रिलेटेड तीन ठे प्रश्न पूछा रहेगा, ठीक है, जिसमें से पहला आपका संदर्भ होगा, सेकंड व्याख्या होगा और थर्ड एक नॉर्मल प्रश्न होगा। तो चलो इसको हम लोग कर लेते हैं कि यह किस चैप्टर से है, ये वाला जो ऊपर ये मतलब गद्यांश दिया गया है, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूं कि यह किस चैप्टर से है तो आप लोगों ने रसखान जी का चैप्टर पढ़ा होगा, ठीक है, रसखान जी का, तो ये रसखान जी वाले चैप्टर से है, रसखान की ये सवैये हैं, रसखान, ठीक है। तो आप लोग इसका संदर्भ कैसे लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी, सॉरी इसमें पद्यांश लिखोगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के आ, जो भी चैप्टर का नाम है, जैसे रसखान के सवैये है तो सवैये नामक पाठ से लिया गया है, आ, जिसके रचयिता, इसमें रचयिता शब्द यूज करोगे रसखान जी हैं, सिंपल ऐसे। और इसकी व्याख्या आप देख लेना, इसका अर्थ आप जानते होंगे तो व्याख्या आसानी से कर लेंगे। चलो अगला हम लोग प्रश्न देख लेते हैं भाई। ये देखो ये जो पद्यांश है ये किस चैप्टर से है कि विश्वत रेखा का वासी जो अजीतता है निज हाँफ हाँफ कर रखता है अनुराग अलौकिक, यह भी अपनी मातृभूमि पर। यह जो आप लोग का जो मतलब पद्यांश है, यह जो लाइन से आप लोग का एक चैप्टर है आ, राम नरेश त्रिपाठी जी का पद्य भाग में, ठीक है, उसी का है ये राम नरेश त्रिपाठी जो जी द्वारा लिखित आप लोग का पद्य पद्यांश है, ठीक है। अगर चैप्टर की मैं बात करूँ तो वो है स्वदेश प्रेम, स्वदेश प्रेम, ठीक है। तो ये आप लोग इसका संदर्भ लिख लीजिएगा, ठीक। और हाँ सिंपल इसका आप अर्थ जानते होंगे तो आसानी से इसकी व्याख्या भी कर लेंगे, चूंकि इसमें कुछ रेखांकित अंश इस बार कर देगा, ठीक है। मान लो चार ही लाइन कर दिया तो आपको चार ही लाइन की व्याख्या करनी होगी, अगर सब कर देता है तो सबकी करनी है। क्लियर। तो हमने ये देख लिया, दो गद्यांश देख लिया, दो पद्यांश देख लिया, ठीक। अब चलो यहाँ पे थोड़ा संस्कृत से भी रिलेटेड कुछ चीज़ें आता है। अगर जीवन परिचय की मैं बात करूँ तो इस साल के लिए आप जयशंकर प्रसाद जी का और रामचंद्र शुक्ल का दो जीवन परिचय याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में फंस जाएगा, ठीक है।
आ, बाकी आप एक और याद कर सकते हो तो आपका मन आप कर लेना, देख लेना, ठीक। और पद्यांश में जीवन परिचय की बात करूँ, और देखो पिछले साल ये मतलब आ, पिछले साल के पेपर में देखो तीन मार्क में पूछा करता था, लेकिन इस बार नए पैटर्न के अनुसार पाँच मार्क का जीवन परिचय पूछेगा, गद्य पाठ से भी और पद्य पाठ से भी, मतलब कवियों का भी जीवन परिचय यहाँ से पाँच मार्क का पूछेगा। तो कभी भी आप तुलसीदास का, महादेवी वर्मा का, एक हाँ, सूरदास का और एक कोई और याद कर लेना, कम से कम तीन से चार ठे इसमें याद कर लेना, क्लियर आपके फंस जाएगा एग्जाम में आसानी से। अगला देखो यहाँ पे एक और प्रश्न है। यहाँ पहले क्या होता था ना कि पहले देखो मतलब यहाँ एक ये हाँ गद्यांश दे दिया और अथवा में कर कर यहाँ एक पद्यांश दे दिया, एक श्लोक दे दिया अथवा में कर कर यहाँ नीचे। लेकिन नए पैटर्न के अनुसार आप सब लोग जानते हो कि ऐसा मतलब ये जो गद्यांश है ऐसा मतलब ऐसा गद्यांश दो ठे पूछेगा, दोनों में से किसी एक को करना होगा, ठीक है। और ये पहले चार मार्क में पूछा करता था, अब पाँच मार्क में पूछेगा। और सिंपल जो ये ऐसा श्लोक है जिसको पद्यांश कहा जा रहा है ये भी दो पूछेगा, दोनों में से कोई एक को करना होगा, ठीक है। तो चलो पहले ये जो यहाँ पे दिए हुए इन दोनों को हम लोग देख लेते हैं कि ये आपके किस किस चैप्टर से हैं। बाकी आगे हम लोग आ, आ, मतलब आ, जो नया पैटर्न है पेपर का वो तो मैं आगे मतलब डिस्कस कर ही रखा हूँ, तो आप उसको देख लेना, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। देखो ये तो यहाँ देखो क्या है कि अस्माकं संस्कृति सदा गतिशीला वर्तते मानव जीवनम संस्कृति। देखो यहाँ यहाँ फर्स्ट यहीं पे मतलब पढ़ने से एक तरह से ये मालूम चल गया कि यह मतलब किस चैप्टर से है। ये हम लोग का मतलब हिंदी के पीछे जो मतलब संस्कृत वाला पार्ट है उसी में आप लोग की एक भारतीय संस्कृति नाम से चैप्टर है। किस नेम से? भारतीय संस्कृति। मैं लिख देता हूँ भारतीय संस्कृति, संस्कृति उसी का ये मतलब ये लाइंस लिया गया है। तो आप इसका संदर्भ लिख देना कि प्रस्तुत हाँ, इसको गद्यांश कहा जाता है। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में अवतरित भारतीय संस भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। बस सिंपल, इसमें लेखक और रचयिता का नाम नहीं लिखा जाता है, ठीक। और इसका हमें हिंदी अनुवाद करना होगा तो आप इसका हिंदी अनुवाद पढ़ लेना, देख लो ये आ, कौन सा गद्यांश है, आप खोज लेना कहीं भी इसका और हिंदी अनुवाद अच्छे से इसका क्लियर कर लेना। चलो आगे देखो, यहाँ पे एक, यहाँ पे ये श्लोक दिया हुआ है, एक इसको पद्यांश कहा जा रहा है। तो ये तो नए पैटर्न के अनुसार दो ठे पूछा रहेगा, लेकिन एक का आंसर उसमें से देना होगा, लेकिन यहाँ पे ओल्ड पैटर्न के अनुसार एक ही पूछा है, तो कोई दिक्कत नहीं। चलो इसको कर लेते हैं। सार्थ परोसतो मित्रम भार्या मित्रम गृहे सत आतुरस्य विस्कम मित्रम दानम मित्रम मरिष्यतः। ओके, ये देखो, ये आप लोग के किस चैप्टर से हमें ये बताना है कि ये मतलब जो हाँ, श्लोक है यह किस चैप्टर से है। तो देखो आप इसको थोड़ा मैं मिटा देता हूँ। ये जो श्लोक है ना आप लोगों ने पढ़ा होगा, आप लोग के हाँ, जो मतलब वही हिंदी में पीछे संस्कृत है, आप लोग का जो जीवन सूत्राणी वाला चैप्टर है ना, जीवन सूत्राणी वाला, उसी से ये लिया गया है। क्लियर है।
उसी का ये मतलब ये श्लोक है। इसमें मतलब यक्ष और युधिष्ठिर के बीच में बात मतलब जो वार्ता होती है, बात होती है, उसी का वर्णन किया गया है। क्लियर? तो यहाँ इसका अर्थ क्या है कि सार्था प्रसुतो मित्रम भार्या मित्र भी, मतलब वही मतलब जो बाहर रहने वाला, घर से बाहर रहने वाला व्यक्ति है उसका साथी धन है, घर पे रहने वाले का साथी उसकी मतलब पत्नी है। अतुरस्य विष्कम मित्रम मतलब एक तरह से वही रोगी का मित्र वैद्य होता है, और यहाँ मरने वाले का मित्र मतलब जो होता है वह वो क्या होता है कि दान होता है। ये इसका अर्थ है हिंदी। तो ये तो हिंदी अर्थ हुआ, आप लोग करोगे तो तीन मार्क मिलेगा और इसका संदर्भ लिखोगे तो दो मार्क, तो नए पैटर्न के अनुसार पाँच मार्क आपको मिलेगा। तो इसको आप लोग क्लियर कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है इस साल के बोर्ड एग्जाम में। बाकी यहाँ एक श्लोक आप लोग याद कर लेना, पहले भी आता था श्लोक, इस साल भी आएगा श्लोक, कम से कम तीन श्लोक याद कर लेना, हिंदी की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। और यहाँ देखो पहले आप लोग का यह प्रश्न एक एक मार्क में आया करता था, लेकिन इस बार मतलब दो प्रश्न का आपको आंसर लिखना रहेगा और दो दो मार्क दोनों का मिलेगा, यानी चार मार्क मिलेगा। यहाँ पे चार प्रश्न रहेंगे न्यू पैटर्न के अनुसार भी यहाँ, लेकिन केवल दो का आंसर देना होगा और दोनों का दो दो मार्क यानी चार मार्क आपको मिलेगा। जैसे यहाँ पे चंद्रशेखर स्वनाम किम अकथयत है, आ, हमें बताना है तो चंद्रशेखर स्वनाम किम अकथयत, तो भाई आज़ाद अपने आप को आज़ाद कहता था, तो आज़ाद लिख दोगे। कुत्र मरणम मंगलम भवति, तो भाई सिंपल वाराणसी में मरना मंगल, तो वाराणसी मरणम मंगलम भवति, दो का आप लोगों ने आंसर लिख दिया, आपको चार मार्क यहाँ से मिल गया, प्रत्येक का दो दो, ठीक है। आ, इसमें से देखो केवल चार दिया है, आपको दो का ही आंसर लिखना है, बाकी दो को छोड़ देना है। तो ये भी हम लोग का प्रश्न एक तरह से हो गया, बीरह केन पूज्यते बीरह वीरेन पूज्यते भूमे गुरुतरा किम अस्ति, ये हमें ये प्रश्न है, इसका तो मुझे आंसर नहीं मालूम है यार, चलो छोड़ देता हूँ, आप लोग देख लेना, ठीक। तो ये हम लोग का हो गया। बाकी इधर देखो आप लोग का अब ये जितना है, ये हास्य रस, करुण रस, ये तत्सम तद्भव, इन सबसे अब शुरू में जो 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा उसी में जो 10 मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा वो आप लोग इन्हीं से, ये जो आप लोग का हास्य रस, करुण रस, मतलब रस से सिंपल रस से, छंद से, अलंकार से, तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, पर्यायवाची शब्द, शब्द रूप या जो पठ धातु, लिख धातु, इन सभी से मतलब शुरू में रहेगा, ठीक। तो इसको करने से कोई फायदा नहीं है, ये जो अभी दिया हुआ है ये सब, ठीक है। ये समास से भी रहेगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, संधि से भी रहेगा, तो इसको करने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्लियर। तो इसको मैं छोड़ देता हूँ। बाकी इसका पीडीएफ मैं आपको फिर बताना चाहूँगा कि टेलीग्राम पे मिल जाएगा, आप टेलीग्राम पे सर्च करना superfastclasses, एक ग्रुप मिलेगा, उसे ज्वाइन कर लेना और वहीं पे आपको ये मतलब पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में। बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर आपको और इस प्रकार का पेपर का solution चाहिए तो आप कमेंट जरूर करना।